Hello friends, welcome to my YouTube channel Ravi Study IQ GK. आज मैं आपके लिए 2019 का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक ayodhya verdict, इससे रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस वीडियो में लेकर आया हूं। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड लिए हैं, अच्छे लेवल के लिए हैं, वही क्वेश्चन लिए हैं जो क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Ayodhya is situated in which state? Friend जो ayodhya है वो किस राज्य में स्थित है? तो सही आंसर है ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश स्टेट में ayodhya स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स यहाँ पे उत्तर प्रदेश आया है, ये जो कि इंडियन स्टेट है। उत्तर प्रदेश की कैपिटल लखनऊ है, ये आपने ध्यान रखना है। और उत्तर प्रदेश के जो प्रेजेंट में चीफ मिनिस्टर हैं वो हैं योगी आदित्यनाथ, और प्रेजेंट में जो गवर्नर हैं उत्तर प्रदेश के वो हैं आनंदीबेन पटेल, ये भी आपने ध्यान रखना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, how much acres of land was disputed in Ayodhya case? Ayodhya case में कितने एकर्स का जो जमीन था वो विवादित था, मतलब डिस्प्यूटेड था। तो आपका आंसर होगा option B 2.77 acres of land जो था वो डिस्प्यूटेड था ayodhya केस में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, Ayodhya is situated on the bank of which river? Friend जो ayodhya है वो किस नदी के किनारे स्थित है? तो सही आंसर है ऑप्शन ए सरयू नदी के किनारे ayodhya स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the final judgment on Ayodhya case in the Supreme Court was declared on. Final judgment जो ayodhya केस के ऊपर आया है सुप्रीम कोर्ट में वो किस दिन डिक्लेयर हुआ है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन बी नाइन्थ ऑफ नवंबर 2019। 9 नवंबर 2019 को फाइनल जजमेंट आया है ayodhya केस पर सुप्रीम कोर्ट में। तो आपने ध्यान रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है भी। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, How many Supreme Court judges who delivered historic verdict in Ayodhya case? Ayodhya case के ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया है, मतलब जो निर्णय आया है, वो कितने जजों ने मिलकर दिया है? तो सही आंसर है 5 जजों ने मिलकर सुप्रीम कोर्ट में हिस्टोरिक वर्डिक्ट दिया है ayodhya केस के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who has been appointed as 47th Chief Justice of India? India के 47th चीफ जस्टिस कौन अपॉइंट हुए हैं? सही आंसर है option A Sharad Arvind Bobde. Sharad Arvind Bobde 47th Chief Justice of India appoint हुए हैं। और आपको ये पता होना चाहिए जो रंजन गोगोई हैं ये 46th चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे, जिन्होंने हिस्टोरिक वर्डिक्ट भी दिया है और उसके बाद वो रिटायर्ड हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, Ram Mandir Babri Masjid case is related to which state? Ram Mandir Babri Masjid case किस स्टेट से रिलेटेड है? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश से रिलेटेड है Ram Mandir Babri Masjid case. Next question कर लेते हैं, name the mosque which is related to Ayodhya case. वह कौन सा मॉस्क है, यानी कौन सा मस्जिद है जो कि ayodhya केस से रिलेटेड है? आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए बाबरी मस्जिद। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, In which year Babri Masjid was demolished? किस साल बाबरी मस्जिद को गिरा दिया गया था? तो सही आंसर है ऑप्शन सी 1992 में बाबरी मस्जिद को गिरा दिया गया था, या आप कह सकते हो Babri Masjid was demolished. Next question कर लेते हैं। In which year Babri Masjid was built? Babri Masjid को किस साल में बनाया गया था? तो सही आंसर है ऑप्शन डी 1528 में बाबरी मस्जिद को बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। When did Babur came to India? Babur Bharat कब आया था? तो सही आंसर है ऑप्शन बी 1526 में बाबर जो है इंडिया में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who was the Babur commander whom Babur order to build a mosque? तो सही आंसर इसका ऑप्शन सी मीर बाकी। मीर बाकी जो कि बाबर का कमांडर था, बाबर ने इसी को कहा था कि वो जाके मॉस्क बनाए, ठीक है, और इसी ने मॉस्क को बनाया था जिसका नाम बाबर मॉस्क था, यानी बाबर मस्जिद था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। In Ayodhya who destroyed a pre existing temple of Lord Rama? Ayodhya में जो पहले से राम मंदिर बना हुआ था उसे किसने तोड़ा था? तो सही आंसर है ऑप्शन बी मीर बाकी। मीर बाकी जो मैंने आपको ऊपरी बताया था, ये कमांडर था बाबर का, इसी ने Ayodhya में जो पहले से राम मंदिर बना हुआ था उसको तोड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Continuous hearing of Ayodhya land dispute case last is for how many days? Friends आप सभी को पता है कि जो Ayodhya लैंड डिस्प्यूट पे जो केस चल रहा था ये 40 दिन लगातार चला है। तो यही हमारा क्वेश्चन था कि continuous hearing of Ayodhya land dispute case last is for how many days. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी 40 डेज। ठीक है, ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। कहीं कहीं पर 60 दे रखा है, लेकिन फ्रेंड्स आपने ध्यान रखना है 60 आंसर गलत है जहां पर भी आप अगर पढ़ रहे होंगे तो, ठीक है, 40 डेज राइट आंसर है। ठीक है, मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको 32 क्वेश्चंस करवाने वाला हूं। जब 32 क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे एक बार फिर से सभी क्वेश्चन रिवीजन करवा दूंगा, ताकि फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में भी आ जाएं और याद भी हो जाएं। इसके बाद मैंने आपके लिए इन सभी क्वेश्चन का ऑनलाइन टेस्ट भी रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Who headed the five member Supreme Court bench for Ayodhya case? Ayodhya case में मैंने आपको बताया था कि फाइव फाइव मेंबर थे, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के, जिसमें इसको किसने हेड किया था? तो आपका सही आंसर होगा option A Ranjan Gogoi. Chief justice जो थे इंडिया के रंजन गोगोई, जो कि रिटायर हो गए हैं, ये हेड थे five member Supreme Court bench के, ठीक है, Ayodhya केस के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Name the five जजेस who delivered the Ayodhya verdict on ninth November 2019। Ninth November 2019 को जो वर्डिक्ट आया है, ठीक है, राम मंदिर के ऊपर, उसमें जो फाइव जजेस थे, मैंने आपको ऊपर एक क्वेश्चन करवाया था कि फाइव जजेस थे इसमें, तो इसमें जो फाइव जजेस हैं इनका नाम क्या था? तो आपका आंसर होगा, सारे आंसर सही हैं, ठीक है। फर्स्ट है chief justice of India Ranjan Gogoi, दूसरे हैं justice S A Bobde, third है justice D Y Chandrachud, fourth है justice S Abdul Nazeer and fifth है जस्टिस अशोक भूषण। ये पांचों नाम आपने याद रखने हैं, ठीक है। फाइव जजेस हैं, ठीक है, जिन्होंने Ayodhya verdict के ऊपर अपना फैसला सुनाया है, ठीक है, नाइन्थ नवंबर 2019 को, ध्यान रखना है आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं।
How much land is allocated for building a mosque under the Supreme Court verdict? Supreme Court ने जो अपना वर्डिक्ट सुनाया है उसमें जो मतलब मस्जिद बनने के लिए कितनी ज़मीन दी गई है? तो सही आंसर है ऑप्शन डी फाइव एकर्स लैंड दिया गया है मॉस्क बनाने के लिए। ठीक है, ध्यान रखना है आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Final verdict on disputed site in Ayodhya case been in the favour of, जो फाइनल वर्डिक्ट आया है डिस्प्यूटेड साइट के ऊपर, जो डिस्प्यूटेड साइट था अयोध्या केस के ऊपर, वो किसके फेवर में आया है? तो सही आंसर इसका ऑप्शन बी राम जन्मभूमि न्यास। राम जन्मभूमि न्यास के फेवर में फाइनल वर्डिक्ट आया है। डिस्प्यूटेड एरिया जो था 2.77 एकड़ का। ठीक है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Name the mosque which is situated at disputed area in Ayodhya. Ayodhya में जो डिस्प्यूटेड एरिया था उसमें कौन सा मॉस्क सिचुएटेड था? तो सही आंसर इसका ऑप्शन सी बाबरी मस्जिद। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। On which date the final judgement in the Ayodhya disputed was declared by the Supreme Court of India? Right answer is option B ninth November 2019। Friends ये क्वेश्चन रिपीट हो गया आपका, ठीक है, करवा चुका हूँ ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। ये भी करंट अफेयर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, करंट अफेयर का क्वेश्चन है ये। On Diwali which city creates world record by lighting over 5.50 lakhs earthen lamps? वह कौन सा शहर है जिसने दिवाली के दिन सबसे ज्यादा दिए जलाए हैं? तो आपका आंसर होगा ऑप्शन सी अयोध्या ने 5.50 लैक्स अर्थन मतलब मिट्टी के दिए जलाए हैं और ये वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Who became the 47th chief justice of India? India के 47 चीफ जस्टिस कौन बने हैं? सही आंसर है option B justice Sharad Sharad Arvind Bobde. Next question कर लेते हैं। Babur belongs to which dynasty? Right answer is option B Mughal dynasty से बिलोंग करता था बाबर। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Who was the founder of Mughal dynasty? Mughal dynasty के संस्थापक यानी फाउंडर कौन थे? तो सही आंसर इसका ऑप्शन बी बाबर जो था ये फाउंडर था मुगल डायनेस्टी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who is the present chief minister of Uttar Pradesh? Uttar Pradesh के प्रेजेंट में चीफ मिनिस्टर कौन है? आंसर है option C Yogi Adityanath. Next question कर लेते हैं। Who is the present governor of Uttar Pradesh? Present में गवर्नर कौन है उत्तर प्रदेश के? सही आंसर है option A Anandiben Patel. Next question कर लेते हैं। What was the old name of Ayodhya? जो अयोध्या है इसका पुराना नाम क्या था? तो सही आंसर इसका ऑप्शन बी फैजाबाद। फैजाबाद अयोध्या का पुराना नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Who was the chief minister of Uttar Pradesh when Babri Masjid was demolished? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। तो सही आंसर है इसका option C Kalyan Singh. Kalyan Singh chief minister थे यानी मुख्यमंत्री थे जब बाबरी मस्जिद को गिराया गया था। ठीक है, ध्यान रखना आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Who was the governor of Uttar Pradesh when Babri Masjid was demolished? जब बाबरी मस्जिद को डिमोलिश किया गया था मतलब गिराया गया था, उस टाइम गवर्नर कौन थे उत्तर प्रदेश के? तो सही आंसर इसका option C B Satyanarayan Reddy. B Satyanarayan Reddy governor थे उत्तर प्रदेश के जब बाबरी मस्जिद को गिराया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Who was the prime minister of India when Babri Masjid was demolish? Babri Masjid को जब गिराया गया था उस टाइम भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? सही आंसर है option C PV Narasimha Rao. PV Narasimha Rao prime minister थे इंडिया के जब बाबरी मस्जिद को गिराया गया था, यानी बाबरी मस्जिद को डिमोलिश किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड्स। इसके बाद जो मैं आपको रिवीजन करवाने वाला हूँ वो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, when Babur was died, Babur की मृत्यु कब हुई थी? तो सही आंसर है ऑप्शन सी 1530 को बाबर मरा था। लास्ट क्वेश्चन करते हैं इस वीडियो का, what was the name of Babur son? Babur के बेटे का क्या नाम था? सही आंसर है ऑप्शन ए हुमायूं। हुमायूं बाबर के बेटे का नाम था। फ्रेंड्स ये मैंने आपको 32 क्वेश्चंस करवाए। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आगे होंगे। अब मैं आपको इन सभी क्वेश्चन का एक बार रिवीजन करवाने वाला हूँ ताकि फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में भी आ जाए और याद भी हो जाए। मैं बिल्कुल फटाफट से करवाऊंगा आपको। और ये सबसे बेहतरीन तरीका होता है फ्रेंड्स किसी भी चीज़ को पढ़ने का कि पहले आप उसको पढ़ो, उसके बाद आप रिवीजन करो और उसके बाद टेस्ट दे दो। तो मैं आपको इसके बाद टेस्ट भी लेने वाला हूँ, तो पूरा वीडियो आप ज़रूर देखना, बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। सारे क्वेश्चन आपको इसी वीडियो में याद होने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं रिवीजन फर्स्ट क्वेश्चन से। Ayodhya is situated in which state? Right answer is Uttar Pradesh. How much acres of land was disputed in Ayodhya case? Right answer is 2.77 acre. Ayodhya is situated on the bank of which river? Right answer is Sarayu. The final judgment on Ayodhya case in the Supreme Court was declared on? Right answer is 9th November 2019. How many Supreme Court judges who delivered historic verdict in Ayodhya case? Right answer is 5. Who has been appointed as 47th Chief Justice of India? Right answer is Sharad Arvind Bobde. Ram Mandir Babri Masjid case is related to which state? Right answer is Uttar Pradesh. Name the mosque which is related to Ayodhya case. Right answer is Babri Masjid. In which year Babri Masjid was demolished? Right answer is 1992. In which year Babri Masjid was built? Right answer is 1528. When did Babur came to India? Right answer is 1526. Who was the Babur commander whom Babur ordered to build a mosque? Right answer is Mir Baqi. In Ayodhya, who destroyed a pre-existing temple of Lord Rama? Right answer is Mir Baqi. Continuous hearing of Ayodhya land dispute case lasts for how many days? Right answer is 40. Who headed the 5-member Supreme Court bench for Ayodhya case? Right answer is Ranjan Gogoi.
Name the 5 जजेस who delivered the Ayodhya verdict on 9th of November 2019. Right answer is Chief Justice of India Ranjan Gogoi, Justice S A Bobde, Justice D Y Chandrachud, Justice S Abdul Nazeer, Justice Ashok Bhushan. How much land is allocated for building a mosque under the Supreme Court verdict? Right answer is 5 acre. Final verdict on disputed site in Ayodhya has been in the favor of. Right answer is Ram Janmabhoomi Nyas. Name the mosque which is situated at disputed area in Ayodhya. Right answer is Babri Masjid. Next question. On which date the final judgment in the Ayodhya dispute was declared by the Supreme Court of India? Right answer is 9th November 2019. On Diwali, which city creates world record by lighting over 5.50 lakh earthen lamps? Right answer is Ayodhya. Who became the new 47th Chief Justice of India? Right answer is Justice Sharad Arvind Bobde. Babur belongs to which dynasty? Right answer is Mughal. Who was the founder of Mughal dynasty? Right answer is Babur. Who is the present Chief Minister of India? Who was who is the present Chief Minister of Uttar Pradesh? Right answer is Yogi Adityanath. Who is the present Governor of Uttar Pradesh? Right answer is Anandiben Patel. Who, what was the old name of Ayodhya? Right answer is Faizabad. Who was the Chief Minister of Uttar Pradesh when Babri Masjid was demolished? Right answer is Kalyan Singh. Who was the Governor of Uttar Pradesh when Babri Masjid was demolished? Right answer is B. Satyanarayan Reddy. Who was the Prime Minister of India when Babri Masjid was demolished? Right answer is P V Narasimha Rao. When Babur was died? Right answer is 1530. What was the name of Babar's son? Right answer is Humayun. Friends, मैंने आपको 32 क्वेश्चंस करवाए, उसके बाद 32 क्वेश्चन मैंने आपको रिवीजन भी करवा दिया। अब मैंने आपको 32 क्वेश्चन का ऑनलाइन टेस्ट रखा है। फ्रेंड्स, ये टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट तरीके का है। आपको क्या करना है, जो सही आंसर है सिर्फ आपने अपने दिमाग में सोचना है, मतलब कहीं पर लिखना नहीं है, ना ही आपने मुझे कमेंट करके बताना, बस दिमाग में सोचना है। और आपने मुझे ये ज़रूर बताना है कमेंट करके कि आपका 32 में से स्कोर कितना रहा है, मतलब कितने क्वेश्चन आपको इस वीडियो में याद हुए हैं, और वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स आपने ये भी ज़रूर मैंशन करना है कमेंट में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट, और टेस्ट के लिए आपको all the best. First question है, Ayodhya is situated in which state? 4 option हैं आपके पास, सही जवाब आपने अपने दिमाग में सोचना है। How much acres of land was disputed in Ayodhya case? 4 options. Ayodhya is situated on the bank of which river? 4 options हैं आपके पास। The final judgment in Ayodhya case in the Supreme Court was declared on.
How many Supreme Court judges who delivered historic verdict in Ayodhya case? Who has been appointed as 47th Chief Justice of India? Ram Mandir Babri Masjid case is related to which state? Name the mosque which is related to Ayodhya case. In which year Babri Masjid was demolished? In which year Babri Masjid was built? Four options हैं आपके पास। When did Babur came to India? Four options हैं फ्रेंड्स, आपने अपना स्कोर ज़रूर बताना है कि 32 में से आपका स्कोर कितना आया है। वीडियो कैसी लगी ये भी आपने ज़रूर बताना है। Who was the Babur commander whom Babur ordered to build a mosque? In Ayodhya, who destroyed a pre-existing temple of Lord Rama? Next question है, continuous hearing of Ayodhya land dispute case lasted for how many days? Who headed the 5-member Supreme Court bench for Ayodhya case? Name the 5 judges who delivered the Ayodhya verdict on 9th November 2019. How much land is allocated for building a mosque under the Supreme Court verdict? Final verdict on a disputed site in Ayodhya has been in the favor of. Name the mosque which is situated at the disputed area in Ayodhya. On which date the final judgment in the Ayodhya dispute was declared by the Supreme Court of India? Four options हैं आपके पास। On Diwali, which city creates world record by lighting light, lightning over 5.50 lakhs earthen lamps? Who became the new Chief Justice of India? Babur belongs to which dynasty? Who was the founder of Mughal dynasty? Who is the present Chief Minister of India? Who is the present Governor of Uttar Pradesh? What was the old name of Ayodhya? Who was the Chief Minister of Uttar Pradesh when Babri Masjid was demolished?
Who was the governor of Uttar Pradesh when Babri Masjid was demolished? Who was the Prime Minister of India when Babri Masjid was demolished? Friends ऊपर एक क्वेश्चन करवाया मैंने आपको, चीफ मिनिस्टर ऑफ मैंने इंडिया जहां बताया वहां पे आप उत्तर प्रदेश कर लेना, ठीक है। When Babur was died, four options हैं आपके पास, आपने अपना स्कोर जरूर बताना है 32 में से। लास्ट क्वेश्चन है टेस्ट का, What was the name of Babur son? Friends मैंने आपको 32 क्वेश्चंस करवाए, 32 क्वेश्चन रिवीजन भी करवा दिया, 32 क्वेश्चन का टेस्ट भी ले लिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, कम से कम 10 फ्रेंड के साथ शेयर भी जरूर करिए। फ्रेंड्स आप मुझसे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हो, Ravi study I Q G के नाम से है, ठीक है। Ravi study I Q G के नाम से फेसबुक, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम है, इसे आप ज्वाइन कर सकते हो। मेरा एक मैथ्स का चैनल भी है, बहुत एक्सपर्ट लेवल का मैथ पढ़ाया गया है, maths by Ravi study I Q G K, maths by Ravi study I Q G K है, इसे भी आप अभी ज्वाइन कर लीजिए। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.